नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पैन कार्ड में आपका यहाँ पर जन्म तिथि गलत हो गया है किसी भी रीज़न की वजह से, और ऐसे में यहाँ पर आप 2021 में अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने पैन कार्ड में अपने डेट ऑफ बर्थ को सुधार करके सही करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा। बिकॉज यहाँ पर आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर अपने पैन कार्ड में घर बैठे मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने डेट ऑफ बर्थ को ईजिली चेंज करके सही डेट ऑफ बर्थ अपना कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार एंड नॉलेजफुल होने वाला है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अपने पैन कार्ड में अपने डेट ऑफ बर्थ को चेंज करने के लिए आप लोगों को देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप लोगों को उसी लिंक पर टैप करना है, जिसके बाद आप यहाँ पर डायरेक्ट यूटीआई पैन के यहाँ पर डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाने वाले हैं। इस पर आने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जहां पर आपको एक कुछ इस तरीके का बैनर दिखाई देगा। तो आपको इसे राइट साइड में कट के ऑप्शन पर क्लिक करके कट कर देना है। उसके बाद यहां पर आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज दिखाई देगा। अब यहाँ पर दोस्तों पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा पैन कार्ड ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए, एंड यहाँ पर हमें नीचे की तरफ आना है क्योंकि हमें चेंज एंड करेक्शन करना है। तो यहाँ पर हमें तीसरा ऑप्शन दिखाई देगा change and correction in pan card, click to apply. तो हमें यहाँ पर करेक्शन करना है अपने डेट ऑफ बर्थ में, तो जिसके लिए यहाँ पर हमें इसी वाले ऑप्शन पर टैप करना है। जैसे हम इस पर टैप करते हैं हमारे सामने एक और नया वेब पेज ओपन होगा, जहां पर हमें तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, apply for change correction in pan card detail, and यहां पर सेकंड ऑप्शन दिखाई देगा regenerate online PAN application, and यहां पर लास्ट ऑप्शन दिखाई देगा download blank change correction request form PDF. अगर आप यहाँ पर फॉर्म का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, उसे प्रिंट करवाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर थर्ड ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम ऑनलाइन चेंज करना चाहते हैं, करेक्शन करना चाहते हैं, पेपरलेस सारी चीज़ों को हम करना चाहते हैं, तो जिसके लिए यहाँ पर हमें पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, apply for change correction in pan card detail. जैसे हम इस पर टैप करते हैं दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने यूटीआई की तरफ से एक और नया पेज ओपन हो जाएगा,
E A Y U five K R H.
जहां पर दोस्तों आप लोगों को दिखाई देगा application for change correction in pan card. अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से करना होगा। सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, एक दिखाई देगा फिजिकल एंड यहाँ पर एक दिखाई देगा डिजिटल, जो कि पेपरलेस होने वाली है सारी चीज़ें। तो हमें यहाँ पर सभी चीज़ों को पेपरलेस करना है, तो यहाँ पर हमें सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ हमें तीन ऑप्शंस और दिखाई देंगे, जिसे कि आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको मैं बता दूँ, आपको पहले ही वाले option Aadhaar base e K Y C इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा पैन नंबर इंटर करने के लिए, जो कि परमानेंट अकाउंट नंबर होता है। तो यहाँ पर हमें सिंपली टैप करके अपने पैन नंबर को इंटर कर लेना है। इंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ हमसे दो ऑप्शन दी गए हैं, जिसमें से हमें एक ऑप्शन सिलेक्ट करना है। Both physical PAN card and e PAN card हमें चाहिए या फिर ई पैन कार्ड ओनली चाहिए। आपको अपने एड्रेस पर कोई भी फिजिकल पैन कार्ड नहीं चाहिए। तो यहाँ पर आपको जो चीज़ चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं both physical PAN card and e PAN card में सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हमें सबमिट वाले ऑप्शन पर टैप करना है। एंड जैसे ही आप सबमिट पर टैप करते हैं आपके सामने एक और ऑप्शन आएगा जहां पर आपको दिखाई देगा री इंटर पैन नंबर। तो आपको फिर से पैन नंबर को इंटर करना होगा। तो यहां पर आपको इंटर करके ओके पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज पर आपका एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाने वाला है। आपको इसके स्क्रीनशॉट के जरिए अपने फ़ोन में सेव कर लेना है या फिर आप जिस तरीके से भी इसे सेव करना चाहते हैं आपको सेव कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको ओके कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का पेज आएगा जहाँ पर देखिए आपको आप बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना पर्सनल डिटेल देना होगा, जिसमें कि आपको अपना यहाँ पर टाइटल सिलेक्ट करना है, last name, first name and फिर मिडल नेम इंटर करना है। Name would you like to print in PAN card, जो भी आप नेम प्रिंट करना चाहते हैं वो आपको इंटर करना है। एंड यहाँ पर पेरेंट डिटेल देना है, मदर डिटेल अगर आपने दिया था पहले तो आपको वो दे देना है। एंड यहाँ पर जो भी डिटेल्स आपसे मांगे जाएंगे वो आपको देना है। जैसे कि देखिए आप अपने डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ वाले कॉलम में अपने डेट ऑफ बर्थ जो आप नया देना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। इस बात का आपको ध्यान देना है। एंड यहाँ पर एप्लीकेंट आधार डिटेल देखिए आपको देना है, आधार नंबर एंड यहाँ पर आधार में जो आपका नाम होगा वो देना है। एंड यहाँ पर आपको अपने स्टेट को सिलेक्ट करना होगा। इतनी सारी चीज़ें कर लेने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपको यहाँ पर अपने एड्रेस डिटेल को डालना होगा। उसके बाद ऑर्डर डिटेल मांगा जाएगा, फिर उसके बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। तो सारा प्रोसेस हम करके दिखाने वाले हैं। एंड यहाँ पर देखिए आपको इन सारी चीज़ों को भरने के बाद नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे टैप करना है पहले। तो यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपका एड्रेस डिटेल आपसे मांगा जाएगा। आप यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको इसमें सिलेक्ट करना है कि आप यहाँ पर अपना घर का एड्रेस देना चाहते हैं या फिर कोई और एड्रेस वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर सारी चीज़ों को देखिए यहाँ पर फिलअप करने के लिए दिखा रहा है, बट आपको यहाँ पर देखिए करेंगे अगर आप टच तो ये कुछ भी काम नहीं करने वाला है। तो यहाँ पर देखिए आपको कुछ भी नहीं करना है, नीचे की तरफ बस इसको यस करना है। एंड यहाँ पर नीचे की तरफ जो भी डिटेल्स आपसे मांगे गए हैं ये नीचे वाले डिटेल्स आपको फिलअप करने हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा कि आप यहाँ पर अगर अपडेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर दूसरा एड्रेस देंगे, वरना आपको वही एड्रेस को फिलअप करना है इसमें। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ सीधा आना है एंड यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल अपना सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पर सिलेक्ट आईएसडी कोड मांग रहा है तो यहाँ पर आपको इंडिया सिलेक्ट करना है। कुछ इसी तरीके से सारी चीज़ों को आपको करना है। ईमेल आईडी देना है, मोबाइल नंबर देना है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर अदर डिटेल आपसे मांगा जाएगा। अब इस अदर डिटेल में देखिए आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा mention the permanent account number, जो कि आपके यहाँ पर पैन नंबर पर लिखा होगा, पैन कार्ड पर आपके नंबर लिखा होगा, वो नंबर आपको यहाँ पर बॉक्स में फिलअप करना है पैन वन वाले जगह पर। इतना करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको आना है, इस बॉक्स में आपको अपना नेम इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर हिमसेल्फ एंड हर सेल्फ पूछा जा रहा है, तो इसमें आपको अपने आप को ही यही सिलेक्ट करना है। उसके बाद I and we have enclose यहाँ पर देखिए मांगा जा रहा है सिलेक्ट नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर आप कौन से डॉक्यूमेंट दे रहे हैं वो आपको सिलेक्ट करना है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर लिया है जो कि यहाँ पर मेरा आधार कार्ड होने वाला है। इतना करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको प्लेस पूछा जाएगा, तो आपको प्लेस इंटर कर देना है जहाँ से भी आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है।
L B X S C Y H seven.
अब दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए कहे जाएंगे, जिसमें कि यहाँ पर देखिए पहला मांगा जाएगा आपसे, यहाँ पर प्रूफ मांगा जाएगा आइडेंटिटी का प्रूफ, सेकंड मांगा जाएगा एड्रेस प्रूफ, थर्ड मांगा जाएगा डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, एंड यहाँ पर बाद में मांगा जाएगा पेन प्रूफ आपका मांगा जाएगा, वो भी आपको अपलोड करना होगा जो कि आपका पैन कार्ड होने वाला है।
N.
यहाँ पर आपको इसमें सारी चीज़ों को सिलेक्ट करना होगा, जिसमें कि यहाँ पर सभी में मैं आधार कार्ड सिलेक्ट करने वाला हूँ। तो आप अगर आधार कार्ड सिलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो आपको लिस्ट बहुत बड़ी मिल जाएगी, आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं वहाँ से। बस आपको एक बात का ध्यान देना है कि जो भी आप पीडीएफ फाइल मान लीजिए इसमें अपलोड कर रहे हैं तो वहाँ पर कोई भी पासवर्ड लगा हुआ नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ यहाँ पर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको इस बात का ध्यान देना होगा। एंड यहाँ पर देखिए सभी फाइलों को आपको अपलोड कर देना है। अपलोड कर देने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। एंड जिसके बाद यहाँ पर आपके पैन कार्ड में आपको यहाँ पर एक और रेफरेंस आईडी मिल जाने वाला है, जिसकी मदद से यहाँ पर देखिए जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, इसी रेफरेंस नंबर से आप यहाँ पर अपने पैन कार्ड में एड्रेस अपडेट को लेकर या फिर डेट ऑफ बर्थ के अपडेट को लेकर ईजिली चेक कर सकते हैं कि प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा है एंड यहाँ पर आपका अपडेट हुआ या नहीं। दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर यूटीआई की वेबसाइट से ईजिली घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से ईजिली यहाँ पर अपने डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों हम शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।